हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है एक HP की motor को रन करने के लिए हमें वहाँ पर कितने वॉट के Solar panel इंस्टॉल करना होगा, इसकी कैलकुलेशन किस तरह की जाती है, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। इसके अलावा हम यह भी सीखने वाले हैं, यदि हमें motor को सिर्फ डे पीरियड में या सिर्फ जब सूरज होता है तब चलाना हो तब कितने वॉट के Solar panel लगेंगे, इसकी कैलकुलेशन किस तरह की जाएगी। एवं यदि motor को हमें नाइट में भी चलाना हो जब सूरज नहीं होता है उस कंडीशन में वहाँ पर हमें कितने वॉट के Solar panel इंस्टॉल करना होगे, दोनों ही कंडीशन में हम इसकी कैलकुलेशन सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी motor का या जितना कनेक्टेड load है वह कितने वॉट का है, उसके हिसाब से इसकी कैलकुलेशन आप आसानी से कर सकते हैं। यदि आपके पास एक HP की motor है तो एक HP बराबर जैसा कि हम जानते हैं सेवन फोर्टी सिक्स वाट होते हैं, और यदि आपके पास आधे HP की motor है तो आप इसे दो से डिवाइड कर दीजिए तो कितना होगा, seven thirty three seventy three watt होगा। तो आपको पहले तो ये क्लियर पता होना चाहिए कि आपका कनेक्टेड load कितना है। अब हमें एक HP के motor को चलाना है तो सेवन फोर्टी सिक्स वाट है। अब जैसे कि हम जानते हैं जहां पर भी हम Solar panel इंस्टॉल करते हैं तो वहां पे हम हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी से वर्क नहीं करता, उसमें कुछ लॉसेस होते हैं। तो हमने वहाँ पे माना कि ट्वेंटी परसेंट लॉसेस हमने वहाँ पे काउंट किए। तो जब भी आप Solar panel इंस्टॉल कर दो एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट लॉसेस आपको काउंट करना होगा। यदि हम सेवन फोर्टी सिक्स में ट्वेंटी परसेंट लेते हैं तो हमारा कितना आता है, वन फोर्टी नाइन हमारा वाट क्या होता है, ये एक्स्ट्रा हमारे लॉसेस में जाने वाला है। अब हम क्या करते हैं, इसमें सेवन फोर्टी सिक्स प्लस वन फोर्टी नाइन को यदि हम ऐड करते हैं तो हमारा टोटल कनेक्टेड load कितना होगा, नाइन हंड्रेड वाट हमारे यहाँ पे अप्रोक्स load होने वाला है। दैट मीन्स यदि हमें एक HP की motor को चलाना है तो वहाँ पे लॉसेस के साथ हमें कम से कम वहाँ पे नौ सौ वाट का या नाइन हंड्रेड वाट के Solar panel का इंस्टॉल करना होगा। अब बेसिकली जो Solar panel होते हैं उसकी प्लेट आपको 160 वाट में भी मिलती है, 250 में भी मिलती है, 300 मिलती है, 370 में मिलती है। तो आप उस हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हैं। हमारे पास यदि सपोज 300 वाट की या 300 वाट की प्लेटें हैं तो हमें वहाँ पे तीन प्लेट लगाना होगी जब जाकर हमारे पास वहाँ पे 900 वाट होने वाला है। तो एक HP के motor को नॉर्मली चलाने के लिए हमें एटलीस्ट 300 वाट के तीन प्लेट या 900 वाट की प्लेट वहाँ पे इंस्टॉल करना होगी, तब जाके हमारी एक HP की motor वहाँ पे रन होगी। अब यदि हमें वहाँ पे off day period, that means जब दिन नहीं रहे रात में भी motor को रन करना हो तो उस कंडीशन में कितने वाट के Solar panel लगेंगे इसकी कैलकुलेशन हम समझ लेते हैं। नॉर्मली क्या होता है उस कंडीशन में आपको ऑफ ग्रिड सिस्टम वहाँ पे लगाना होगा, उसके लिए आपको वहाँ पे बैटरी भी कनेक्ट करना होगी। और जब वहाँ पे आप बैटरी कनेक्ट करेंगे तो बैटरी को भी चार्जिंग के लिए कुछ एनर्जी की ज़रूरत पड़ने वाली है। सपोज आप उसे चलाने के लिए वहाँ पे दो हज़ार दो सौ ए एच की या 200 AH की बैटरी वहाँ पे कनेक्ट करते हैं तो इस बैटरी को भी चार्ज होने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली ये 200 H की बैटरी होती है वो मिनिमम वहाँ पे 20 एम्पियर लेती है। तो अब आपको यहाँ पर सबसे पहले तो मोटर को भी रन करना है, साथ ही साथ आपको बैटरी को भी रन, बैटरी को भी चार्ज करना है। तो बैटरी का एम्पियर हमें पता चल चुका है 200 एम्पियर के, हम 200 बेसिकली देखा जाए तो 20 एम्पियर की हमारी बैटरी वहाँ पे करंट लेने वाली है। अब जैसा कि हम जानते हैं जो 100 वाट का पैनल होता है उससे हम नॉर्मली 5 एम्पियर या साढ़े पाँच एम्पियर या दैट मीन्स 5.5 एम्पियर वहाँ से हम ले सकते हैं। तो 100 वाट के पैनल से हम 5 एम्पियर ले सकते हैं। तो सौ हंड्रेड इंटू फोर यदि हम करते हैं तो 400 वाट दैट मीन्स देखा जाए तो हमें वहाँ पे 400 वाट के दैट मीन्स चार हंड्रेड हंड्रेड वाट के चार पैनल लगाना होंगे या 100 वाट दैट मीन्स 400 वाट के पैनल लगाना होगा, जब जाके हमें वहाँ पे 20 एम्पियर मिलने वाला है। तो 20 एम्पियर के लिए हमें 400 वाट लगने वाले हैं बैटरी के लिए, और बेसिकली देखा जाए तो 900 वाट हमें मोटर के लिए लगने वाले हैं। तो टोटल कनेक्टेड लोड कितना होगा दैट मीन्स इसे हम कैलकुलेट करते हैं तो 900 प्लस 400 इसे हम कैलकुलेट करते हैं, दैट मीन्स 1300 वाट कि हमें वहाँ पे Solar panel को इंस्टॉल करना होगा। यदि आपको मोटर को और भी ज़्यादा रन करना हो तो आप बैटरी का एज बढ़ा सकते हैं, इस हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। नॉर्मली एक एच पी की मोटर को रन करने के लिए 200 एच की बैटरी काफ़ी होती है। तो आप इस मोटर को दिन में भी चला सकते हैं, जब जब पावर नहीं रहे दैट मीन्स रात में जब सूरज नहीं रहे तब आप वहां से बैटरी से भी चला सकते हैं। बट आपको मिनिमम वहां पे 1300 वाट के पैनल का इंस्टॉल करना होगा। यदि आप 300 वाट के वहां पे पैनल लगाते हैं तो 5 पैनल को आपको लगाना होगा। और जब भी आप Solar panel इंस्टॉल कराएं तो थोड़ी रेटिंग बढ़ाकर ही लगाइए। दैट मीन्स हमें वहाँ पे नॉर्मली 1500 वाट का बेसिकली लगाना होगा जब हम उसे बैटरी के साथ चलाना चाहते हैं तो। सो आई होप आपको कैलकुलेशन समझ में आया हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए और आपने चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम आगे चल के और भी इस पर सोलर के और भी वीडियो बनाने वाले हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friend.